यदि आपकी राशी वरशब है तो करें ये जरूरी उपाएं यदि आपकी वरशब राशी है तो आपके लिए यहाँ लाल किताब के अनुसर कुछ जरूरी सला दी जा रही है प्रत्वी तर्त्व पल्धान वरशब राशी के कारग्र बुद्ध शुक्र और शनी माने गए हैं जबकि इसका स्वामी ग्रश शुक्र है वरशब लगन की बादक राशी प्रश्चिक तथा बादक ग्रश मंगल है दूसरे भाव में वरशब राशी मानी गई है जबकि इसक किसी प्रकार की कोई चोट या रोग हो जाए अंगूठे में अनावशक दर्द बना रहे अतिधिक खुजली तुचाप चर्म या यून रोग होता है पतनी को कर्ष्ट या पतनी से अनावशक कलह धन संपत्ति और इस्त्री सुक में कमी हो जाती है सौपन दोस्त कमजोरी और भाए यह सबी शुकर के अशुब होने की निशानी है सावधानी किसी भी प्रकार का व्यसन न करें वादा करके मुकरें नहीं पतनी या इस्त्री से जगडें नहीं यविचार या अप्राकतिक करत्य से दूर रहें जूट न बोलें शुकरवार को खटाई न खाएं किसी को अनावश्चत परशान न करें उपाई प्रति दिन शांग को घीं का दीपक जलाएं रोज भराई का कुई एक कारें बैठे कमरें में मनी प्लांट लगाएं चान्दी का सिक्ता अपने पास रखें गाई को प्रति दिन अपने भोजन का कुछ हिस्सा अवश्च्य दें मिसा भाई व्यक्ति के पालन पोशन का जिम्मा भी ले सकते हैं शुक्रवार का वरत रख कर लक्ष्मी माता की उपासना करें साथ प्रकार के अनाच जुआर और चरी का दान करना चाहिए चतुर्थ भाव में शुक्र मंदा होने पर पत्नी से पुन्ह शादी करें पत्नी को घर को साफ सुतरा रखें और हमेशा साफ कपड़े पहने नित्य नहाएं शरील को जरावी गंदा न रखें सुगंदित इत्र या सेंट का पुपियो करें पवित्र बने रहें